Hello friends, welcome again in our channel Veenu diaries. और मेरे पास किसी एक महिला का कमेंट आया था, नाम तो मैं उनका डिस्क्लोज़ करना नहीं चाहूँगी क्योंकि ऐसे अच्छा भी नहीं रहता है किसी का नाम बताना, लेकिन उन्होंने मुझे बताया था कि उनके पति ने उनको धोखा दे दिया है, उनका डिवोर्स हो गया है, तो मैम बताइए मैं अब क्या करूं। और मेरे पास ऐसे कमेंट आते ही रहते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो ये अच्छा टॉपिक है और ये काफ़ी ज़्यादा महिलाएं इससे परेशान भी हैं, तो इस पर वीडियो बनानी चाहिए। देखिए, मैं अपनी उन सभी प्यारी बहनों से, उन महिलाओं से ये कहना चाहती हूँ, देखिए मेरी प्यारी बहनों, किसी के आने से ना तो हमारी ज़िंदगी चलती है और किसी के चले जाने से ना हमारी ज़िंदगी रुकती है। ये आपने भी देखा होगा कि कोई चला गया, वो बहुत प्यारा होता है, क्या हमारा जीवन ख़त्म हो जाता है? नहीं होता ना। हम जैसे ना कैसे करके जीना सीख लेते हैं, तो बस वही आपको जीना है। ऐसा नहीं है कि अगर उसने आपको डिवोर्स दे दिया है तो आपका रिश्ता ख़त्म हो गया, आपका जीवन ही ख़त्म हो गया है। जीवन ख़त्म नहीं हुआ है। वो आपको एक डिवोर्स नहीं मिला है मेरी प्यारी बहनों, वो आपको मिला है एक चैलेंज। वो चैलेंज, और वो चैलेंज आप एक्सेप्ट तो कर नहीं रही हैं, ऊपर से आप उसको रोए जा रही हैं कि मुझे एक चैलेंज मिला है। आपको एक चैलेंज मिला है और वो भी चैलेंज कैसा मिला है कि कुछ कर दिखाना है आपको। अब आपकी बारी आ गई है। कहते हैं ना कि एक चांस मिलना चाहिए, आपको एक चांस मिला है कुछ कर दिखाने के लिए। तो मेरी प्यारी बहनों, आप उस पर रोइए मत, उठकर खड़ी हो जाइए और कुछ कर दिखाइए। अब आपका ये मन में होगा कि कुछ बहनें मेरी पढ़ी लिखी होती हैं, वो तो पहले से ही कुछ भी करती रहती हैं, लेकिन कुछ बहनें मेरी ऐसी भी होती हैं जो पढ़ी लिखी नहीं हैं। अब उनको एक्सक्यूजेज एक और मिल गए हैं कि हम तो पढ़े लिखे नहीं हैं, हम क्या करें, हम तो कम पढ़े लिखे हैं, हम क्या करें। कभी भी कोई भी पढ़े लिखे और ना पढ़े लिखे कोई भी ऐसी बीच में अपनी दीवार को मत आने दीजिए, क्योंकि ये हमारे ना एक्सक्यूजेज होते हैं। इनके बाद हम एक के बाद एक के बाद हम लगाते रहें या फिर हम इनको ख़त्म करके कुछ कर दिखाएं। और आपने ऐसे कई सारे एग्जाम्पल देखे होंगे कि कम पढ़े लिखे थे, उन्होंने फिर भी ये अचीव कर लिया है। पढ़ लिख कर ही कोई ऐसा नहीं होता कि पढ़ लिख कर ही हम कोई बड़ा काम करेंगे, हम कम पढ़े लिखे रहकर भी बड़ा काम करेंगे। ज़रूरत है हमारे उस चैलेंज को एक्सेप्ट करने की, हमारे अंदर हिम्मत आने की, हमारे अंदर जो वो ताकत है ना, अब आपको वो ताकत दिखाना है। और आपने देखा भी होगा ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स मिलते हैं, ऐसे कई सारी लेडीज हैं जिनको पति ने ठुकरा दिया और फिर मैंने अपना ऐसा अचीव किया और उनको पति को आज भी उस पर अपना पछतावा होता है कि मैंने तब अपनी पत्नी को क्यों छोड़ा था। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स और आपको उनकी मोटिवेशनल बुक्स पढ़नी है, उन्होंने क्या किया, क्योंकि कभी भी कोई भी काम इम्पॉसिबल नहीं होता।
कभी भी कोई काम भी इम्पॉसिबल नहीं होता। और आपको पता है दोस्तों, इम्पॉसिबल में ही छिपा हुआ है I am possible. तो जब इम्पॉसिबल में ही I am possible छिपा है तो फिर आप उसको पॉसिबल क्यों नहीं कर रही हैं, क्यों रोए जा रही हैं? ये रोने का टाइम नहीं है, आप खड़े होने का टाइम है, कुछ कर दिखाइए, कुछ बन जाइए। कैसे कैसे अपना Investment करना चाहिए, इस पर एक मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया हुआ है कि हम कम पढ़े लिखे होकर भी या बिना पढ़े लिखे होकर भी हम क्या कमा सकते हैं। मैंने भी इस पर एक वीडियो अपलोड किया, आप मेरी वीडियो भी देख सकती हैं, जिसमें कि आपको सब चीज़ें एकदम वो मिलेंगी जो आप कर सकते हैं। और मेरी नहीं, मैं आपको अपनी नहीं बोली, आप और भी ढूंढिए, बहुत सारी ऐसी वीडियो बनी है कि आपको ज़ीरो परसेंट Investment करना है और आप अच्छा खासा पैसा कमा सकती हैं, अपना एक business खड़ा कर सकती हैं। इसलिए ही मैं आपको बोल रही हूँ कि आप अपनी, आप मेरी भी वीडियो चेक कर सकती हैं और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी, तो आप वहाँ से भी चेक कर सकती हैं कि मैंने अपने आप आपको business की क्या वीडियो बताई है, और आप किसी और की भी देख सकती हैं। ज़रूरत है आपको खड़े होने की और कुछ कर दिखाने की। तो बहनों कुछ कर दिखाओ, अब रोने से काम मत नहीं चलेगा कि मुझे मेरे पति ने छोड़ दिया और आप रोती रहें। तो आप कुछ कर दिखाइए ताकि उनको पश्चाताप हो, उनको पछतावा हो कि मैं मेरे मैंने अपनी वाइफ को छोड़ा था और वे देखो आज ये कितने, उनसे आगे निकलना है। आप आपको एक दौड़ मिली है, दो लोग दौड़ रहे हैं, एक आपसे आगे है, लेकिन जब आप उससे आगे निकल जाएंगी तब आप पीछे मुड़कर आप भी मत देखिएगा। तो देखिए, I hope आपको मेरा वीडियो समझ में आता होगा। अगर आपको मेरी इस तरह की वीडियो समझ में आती हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को इनको लाइक भी करिए, शेयर भी करिए। और अगर आपको मेरे चैनल पे सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। तो बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Take care.